BoondBawri। आइए सुनते हैं पद्मा सचदेव की लिखी कहानी। मैं एक बार फिर बच गई हूँ। इस बार तो मौत के जबड़े खोलकर बाहर आना पड़ा, पर मज़ा आ गया। मर मर कर जी जाने का सुख जीवन की कद्र बढ़ा देता है। ज़िंदगी ज़्यादा कीमती, ज़्यादा अनमोल हो उठती है। यूँ लगा मौत अपने पीछे पीछे आने को कह रही थी। मैंने अपने पीछे दरवाज़ा बंद करने के बहाने भीतर घुसकर दरवाज़ा अंदर से बंद कर लिया। यही हुआ होगा, नहीं तो कौन कहता था ये बचेगी। आज भी आसक्त होकर लुढ़क जाती हूँ तो वो दृश्य साकार होकर आँखों के सामने आ जाता है। धूमिल सा आसमान, बेरंग, बेनूर और उदास। कोई भी पक्षी नहीं उड़ रहा था, कोई पतंग नहीं डोल रही थी, न ही बादलों के रंग असंख्य मूर्तियाँ बनाते हुए आ जा रहे थे। रात में तारों की मौजूदगी का कोई निशान बाकी न था। ठहरे हुए समुद्र या कैनवस पर मृत पड़ा कोई फीका सा चित्र, न हवा के बहने का कोई शोर, न आसमान के सांस लेने की कोई आहट, न ही सूर्योदय से पहले उषा की चुनरी का चंपई आलोक, न ही चाँद के आने जाने से पहले का फीका सा उजाला, न ही आसमान की छाती में सुराख करके झूलता कोई देवदार, न ही पहाड़ की तीखी नोक में चमकती बर्फ की कोई परत, न ही बर्फ की आहों का घुट घुटा धुआँ, न ही सूर्य की किरणों के चुभने से सी सी करती धरती का स्वर। इसी आसमान पर एक बहुत बड़ा समुद्री जहाज न जाने कैसे संतुलन बनाए खड़ा था, निश्चल, अटल, अडोल, सिल पत्थर सा। इसी फीके बदरंग आसमान के एक हिस्से की तरह। न ही जहाज के डेक पर कोई था, न ही किसी खिड़की के पल्ले से लहराता कोई आंचल, न ही रेलिंग से झूलकर समुद्र को निहारता कोई चेहरा, न ही शोर, न ही धुआँ। सभी कुछ ठहरा हुआ, उदास, भयाक्रांत। सबकी सांस जैसे किसी भयानक भय ने रोक दी हो, पर मरने न दिया हो। ऐसा ही तो था वो आसमान। इसी जहाज से सटकर एक चारपाई या तख्तनुमा कोई चीज बिना सहारे के खड़ी थी। पता नहीं किसी ने उठाया हुआ था या नहीं, पर इसी पर मैं लेटी हुई थी, जैसे मौत की वादी का एक हिस्सा विस्तृत नभ में जीने की आशा लिए कराता एक स्पंदन। इस समुद्री जहाज से सटी चारपाई के पीछे संरक्षक की तरह खड़े थे महान दार्शनिक जे कृष्णमूर्ति, साधु पुरुष, सौम्य शालीन अड़िग, पर उनकी बावड़ी की तरह गहरी आँखों में चिंता हिलोरे ले रही थी। पूरे माहौल का जायजा लेते हुए वे कुछ सोच रहे से लगते थे। अचानक उनका मौन टूटा। उन्होंने अपनी दृष्टि मेरी तरफ घुमाकर कहा, पद्मा जी, ये स्वर्ग है। फिर माहौल की चुप्पी को पीते हुए बोले, कितनी शांति है यहाँ। मैं मानो भरी हुई बैठी थी।
उनकी बात पूरी होते न होते मैंने कहा, मुझे यह शांति नहीं चाहिए, मुझे इस मृत स्वर्ग की चाह नहीं है। उन्होंने कहा, यहाँ बड़ा सुख है। मैंने तुरंत कहा, नहीं, मुझे ये सुख नहीं चाहिए। मेरे स्वर में उद्दंडता थी। मैंने मचल कर कहा, मैं पृथ्वी पर जाऊँगी, ये अच्छी जगह नहीं है। वो उदास हो गए। मैं प्रतीक्षा करने लगी, अब क्या कहेंगे? अचानक वो पूरा परिवेश ऊपर उठा, जैसे किसी ने तोते का पिंजरा ऊपर उठा लिया हो। ऊपर एक और आसमान था, बेरंग बेनूर, न अंधेरा न उजाला, अजीब उदासी भरा रंग जैसे मौत के बाद का रंग होता है। न किसी गौरैया के पीछे दौड़ता उसका जोड़ा, न रंग बदलते दृश्य, न ही पी कहाँ पी कहाँ की रट लगाकर उड़ता हुआ कोई पपीहा, न ही आम मंजीरियों में रस घोलती कोई कोयल, न ही शरारत करके भागता कोई भ्रमर। पूरा आसमान किसी विधवा की चादर की तरह फैला था। बेदाग आसमान जैसे सब कुछ खोकर लुटा पिटा सा बैठा हो। पूरा परिवेश फिर ठहर गया था। दार्शनिक मेरी उद्दंडता से आहत थे। फिर भी वो अंतिम हीले की तरह एक बार बोले, पद्मा जी, ये बैकुंठ है, इसकी कामना कौन नहीं करता। यहाँ विष्णु का निवास। मैंने सोचा, मुझे कौन सा विष्णु ने निमंत्रण देकर बुलाया है। अपने बड़प्पन और मेरी मनुष्य होने की मजबूरी का फायदा उठा रहे हैं। मैं तड़प कर बोली, होगा, अगर ये बैकुंठ भी है तो भी मुझे इसकी कोई इच्छा नहीं है। बड़ा अंधेरा है, यहाँ कोई चिराग जलाने वाला दिखाई नहीं देता। इस बेरंग आसमान पर कोई लहरिएदार दुपट्टे नहीं सुखाता। यहाँ न सूरज है न चांद। ये कैसा बैकुंठ है? बड़ा अंधेरा है। आप तो पृथ्वी से होकर आए हैं, क्या आप नहीं जानते पृथ्वी पर क्या क्या है? मैं मन ही मन जानती थी, यही एक लम्हा है। अगर मैं उद्दंड न हुई तो महान दार्शनिक जीत जाएंगे। फिर मैं पृथ्वी कैसे देखूंगी? मैं यहाँ नहीं रहूंगी। पृथ्वी पर लाखों करोड़ों हाथ शाम की उदास वेला में चेहरे पर चमक लाने के लिए कितने ही चिराग जलाते हैं। आप तो पृथ्वी पर रह कर आए हैं, कभी पृथ्वी पर दिवाली तो देखी होगी। मैंने उनकी आंखों में भीतर तक झांकते हुए कहा, अगर देखी होती तो दिए की ओट में सुंदरी बहू के चमकते मुखड़े की तीखी नाक पर दमकती कौंधती लौंग आपको याद होती। लक्ष्मी के आगे जहां लक्ष्मी झुक जाती है, वही मेरी पृथ्वी है। वहां सूर्य है, चांद है। चांद जैसे सुंदर मुखड़े हैं, उन मुखड़ों पर कुर्बान होते आशिक हैं। इन्हीं आशिकों ने बिजली बनाकर पूरी पृथ्वी को उजाले की दुल्हन की तरह सजा दिया है। नहीं, मैं यहाँ नहीं रहूंगी, मैं पृथ्वी पर जाऊंगी।